इनके लबे रंगी की निठाबरें ती जिसने राजु भाई हैं मालूम ये करना चाहते हैं कि असाली के साथ निकाह करने से बीवी निकाह तूट जाता है जो पहली और असके निकाह में 30 साली की बेहन उससे निकाह बाकी रहे गहा है तूट जाएगा और इससी तरा सवाल ये कमेंट केंडरDown वह बहुत ज़्यादव लोग करते हैं कि साली से निकाह करने से और ये पूछते हैं कि साली से जिना करने से भी या निकाह तोटता है या नहीं बाद लोगे तस्वर करते हैं कि साली के साथ अगर जिना किया जाए तो इससे निकाह तोट जाएगा या नि उसकी बेहन जो निकाह में है वो निकाह से निकल जाएगी तो ये सवाल कमेंट्स में करने के नहीं होते हैं मैं पहले भी मना कर चुका हूँ कि इसकी मुखतलिफ सूर्थे होती है और दरशल मसला ये होता है कि साली के साथ निकाह करना या फिर जिना करना ये दोनों सूर्थे नाजाइज हैं बलके जिना तो हराम है अगर्चे किसी के साथ भी किया जाए मगर इससे बीवी का निका नहीं तूटता ये तो पहली चीज़ है कि इसमें निका नहीं तूटे गा मसला ये है कि बास सूरते इसमें ऐसी हो जाती है कि अगर बीवी के साली के साथ जिना किया जाए तो उससे बीवी के साथ हम इस तरी करना नाजाइज हो जाती है जब तक इसमें साली इद्दत ना गुजारे तो वो सूरत जरूर हो सकती है जिसमें बीवी के साथ हम इस तरी नाजाइज हो जाए लेकिन शायद लोग हम इस तरी के नाजाइज होने से निकाह को खतम समझते हैं जो ख्याल बिल्कुल गलत है यानि निकाह तो इसमें किसी सूरत नहीं टूटेगा चाहें साली के साथ सिर्फ निकाह कर लिया जाए या फिर उसके साथ जिना किया जाए इन दोनों सूरतों में बीवी से निकाह आदमी का नहीं टूटेगा अब रहा चुका कि निका के ओपर फरक्तों पहले से भी नहीं होता अब ये कि अगर साली के साथ निका किया और निका के बाद हम बिस्तरी भी की तो अगर साली के साथ हम बिस्तरी कर ली निका के बाद तो ऐसी सूरत में उस औरत से यानि अपनी बीवी से उस वक्त तक हम बिस्तरी प्रभाजूर्ज भी निकाद तक है जब तक ये इसकी सालिए इद्दत ना गुजार दे तो अगर कोई ऐसा शक्त है कि जिसने सालिए से निकाद के बाद हम बस्तरी धीए तो इसमसाईल को बहुत जाद ध्यान से सुन लीजे क्योंके समें दो तीन सूरते बलकूल आपस में स सिमिलर हैं तो दिखने में जा रगता है कि शायद उसमें सारी सुर्टों का जवाब एक जैसा है पहले सुरत यहां के निकाह भी किया और निकाह के बाद हम्गाह भी की तो ऐसी सूरत में अपनी बीवी के साथ हम्गाह करना नाजाइज होगा जब तक साली को अलग करके उसकी दप ना गुजार दे जाए दूसरी सूरत ही होती है कि साली के साथ निका तो नहीं किया मगर जिना किया तो जिना करने से ना तो बीवी निका से बाहर होगी और ना ही बीवी के साथ हम बिस्तरी ना जाइज बलके यह जिना करना गुना है कबीरा और ये फासिको वाला फेल है, ये हराम है, दोनों इसमें गुनागार होंगे, दोनों पर तौबा फर्ज होगी, मगर इस फेल से बीवी के साथ हम बिस्तरी नाजाइज नहीं होगी, बलके जाइज रहेगी और इसी तरह बीवी निका में तो रहेगी, निका तो वैसे भी किसी सूरत में नहीं तूटेगा और इसमें तिसरी सूरत ये है कि साली के साथ जिना किया मगर ये जिना जानबूज के नहीं किया बलके किसी धोके की सूरत में जिना हुआ तो इसमें फिर वही शर्त है जो साली से निका के भाद हम भिस्तरी की है यह यारी अगर धोके में साली की सास जिना हुआ तो ऐसी स्वरत में फिर जब तक इद दत नही गुज़ारी जब टक अपनी बीयू मज़ी होगी में नहीं मगर यह सिर्फ कहणा हम भिस्तरी तकっे से निका पे फिर भी फरर्क नहीं आएगा मसला ये कि रात को जिमा करना चाहता था बजाए बीवी के गलती से साली के साथ जिना कर लिया या फिर कोई ऐसी मुक्तलिफ सूरते हुई चाहे वो होश में हो या फिर बेहोशी में हो या फिर बेखबरी में हो तो ऐसी सूरत में अगर किसी ने अंजाने में ध हो के से भी इस हमस्राइब करने कर लिया फैसी सूरत में अपनी बीई साथ उसकी हमिष तरी नाजाईज होगी जब तक उसके जब कर गया कोई नंदर ईयानि दोखा नहीं था तो ऐसी सूरत में ना तो हमिषितरी नाजाईब बीई के साथ उनिकाप नहीं आए dużëり। यह के हजिना हर सूरत में हराम है तो इस मसाइल को थोड़ा और जब किसी के साथ मसला पेश आए तो उसको चाहिए कि दारूल इफ्ता या किसी लाके के शहर के काबिल और अच्छे सुनी सही लकीदा मुफ्ती साथ के पास जाएं और वहां उनसे मसाइल बताके इसका जवाब तलब गरें खुद अपने अकल से कयास ना करें अब बताने का मक्साद यह था कि लोग यह ता सब्रू करते हैं गिनिका टूटता निका इसमें किसी सूरत नहीं टूटता बस वह दो सूरत हैं जिसमें अपनी बीवी ऑश शक्स के लिए नजाइज हो जाती है बस वह शूरत है और बाद में और फिर भी शूरत में अगर य परवारि बनाया